आज का जो हमारे the hindu vocab है वो है फर्स्ट है Augment. Augment एक वर्ब है और इसका मतलब होता है बढ़ती करना, मतलब increase करना। जैसे हम increase बोलते हैं ना, तो Augment का मतलब भी बढ़ती करना होता है। अगर हम इसके Synonyms की बात करते हैं तो Synonyms हो जाते हैं add to या फिर बोल सकते हैं supplement, ठीक है। और Antonyms हो जाएगा इसका decrease. सेकंड जो हमारा वर्ड आता है वो है Amiable. Amiable एक एडजेक्टिव है और इसका मतलब होता है मित्रतापूर्ण। Amiable, amiable मतलब होता है मित्रतापूर्ण और जिसे हम friendly बोलते हैं, ठीक है। नॉर्मली Synonyms अगर amiable के Synonyms हो जाते हैं affable और amicable. Antonyms इसका हो जाएगा unfriendly, ठीक है। आप एक बार इनको सुन लीजिएगा तो आपको ध्यान रहता रहेगा डेली डेली। अगर हम इसके थर्ड की बात करते हैं तो यह है cryptic. Cryptic एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है रहस्यपूर्ण। इमिग्मेटिक, इमिक enigmatic क्या होता है? Enigmatic, cryptic, cryptic एक यानी क्या होता है? रहस्यपूर्ण हो जाता है, ठीक है। अगर Synonyms की बात करते हैं तो mysterious, mysterious या confusing हो जाएगा और Antonyms हो जाएंगे इसके straightforward. फोर्थ है Vilification. Vilification एक नाउन है और इसका मतलब होता है निंदा। क्या होता है? निंदा, यानी कंडेमशन, कंडेमनेशन, कंडेमनेशन यानी भी निंदा होता है और Vilification मतलब भी निंदा होता है। Synonyms की हम बात करते हैं तो क्रिटिसिज्म या सेंश्योर हो जाएगा और इसका जो Antonyms है वो होता है प्रेज। प्रेज मतलब क्या होता है? प्रेज और Synonyms हो जाएगा क्रिटिसिज्म और सेंसर। हमने कल या परसों में प्रेज का मतलब हमने देखा था, प्रेज का मीनिंग देखा था, तो आप लोगों को कमेंट सेक्शन में प्रेज का मीनिंग बताना है, ठीक है। यहाँ हो जाएगा कंसीट। कंसीट यानी स्वीकार करना, और कंसीट क्या है? एक वर्ब है। कंसीट यानी होता है स्वीकार करना और इसको हम एडमिट भी बोलते हैं। Synonyms हो जाएगा एक्नॉलेज या एक्सेप्ट और डेनी। Antonyms का हो जाएगा डेनी यानी मना कर देना। ये सभी वर्ड the Hindu से ही लिए जा रहे हैं। यहाँ ये डोर एक एडजेक्टिव है और इसका मतलब होता है अस्नेही। क्या हो जाएगा? अस्नेही और स्टर्न हम इसे बोलते हैं। Synonyms हो जाएंगे इसके अनस्माइलिंग, unfriendly और Antonyms हो जाएगा इसका चीयरफुल, ठीक है। क्या हो जाएगा? चीयरफुल। आइस नहीं मतलब स्नेह नहीं है, मतलब प्यार व्यार नहीं है, आइस नहीं जिसे बोलते हैं ना, स्नेह होता है और एक आइस नहीं, तो इसका मतलब है आइस नहीं है, अनस्माइलिंग, unfriendly, ठीक है। अगर हम नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट आ जाएगा हमारा ट्रिफलिंग। ट्रिफलिंग एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है तुच्छ या ट्राइवियल। ट्राइवियल या फिर ट्रिफलिंग का मतलब एक ही होता है, ट्रिफलिंग मतलब भी होता है तुच्छ, जो कि एक एडजेक्टिव है। अगर हम इसके Synonyms की बात करते हैं तो अनइम्पोर्टेंट, अनइम्पोर्टेंट या अनसिग्निफिकेंट हो जाएगा। अगर हम Antonyms की बात करते हैं तो Antonyms हो जाएंगे इसके इंपॉर्टेंट और सिग्निफिकेंट, ठीक है। अब हम स्पाइरल, स्पाइरल एक वर्ब है और इसका मतलब होता है बहुत वृद्धि होना या शोर बोलते हैं, बहुत वृद्धि होना, ठीक है। Synonyms, इसके जो Synonyms है वो होते हैं shoot up, rocket, shoot up या रॉकेट की तरह तेज चलना, मतलब बहुत ज़्यादा, बहुत वृद्धि होना, बहुत तेज वृद्धि होना, मतलब स्पाइरल इसको बोलते हैं। अगर Antonyms की बात करें तो Antonyms हो जाएगा इसका फॉल।
ठीक है? अगर ये पीडीएफ आपको चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, आपको ये पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी। ऐसे ही daily daily the Hindu vocab पढ़ने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।